नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका KB electrical maintenance YouTube channel पर। दोस्तों, आज के वीडियो में हम बनाने वाले हैं 440 वोल्ट की Test lamp जो हम यूज़ करते हैं मोटर के स्टार्टर्स या 440 वोल्ट की लाइन होती है वहाँ पर चेक करने में, फॉल्ट को ढूँढने में। अगर आप इस प्रकार की Test lamp बनाना चाहते हैं तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। हम आपको बिल्कुल सिंपल तरीके से घर पर Test lamp बनाना सिखाने वाले हैं। तो देखिए, एक जो हम बोर्ड बनाते हैं उस सीट का एक टुकड़ा ले लेंगे, जिससे हमारे जो दो होल्डर हैं वो अच्छे से आ जाएँ और बल्ब जो है वो आपस में टकराए ना। तो इसके लिए देखिए, जो अच्छा लगे इसके लिए हम क्या करेंगे, ये जो सीट है इसके जो चारों कोने हैं उनको हेक्सा ब्लेड से पहले काट लेंगे। तो ये ब्लेड तो आपके पास सबके पास होगा, तो इस ब्लेड से आसानी से ये कट जाता है। तो हमने इस प्रकार से काट लिया है। और अब ये कोने थोड़े थोड़े कोने हैं उसको हम फाइल कर लेंगे, तो इससे ये जो है गोल गोल आ जाएगा, तो अच्छा लगेगा। देख लीजिए, इस प्रकार से हमने बना लिया है। और जो होल्डर है उसका जो कवर होता है ना, उससे हमें इसके जो अंदर की साइड है मार्किंग कर लेनी है। तो मार्किंग कर लेंगे, फिर इसको बाद हमें इसको काटना होगा। तो काटने के लिए हम कुछ यूज़ नहीं करेंगे, इसके लिए हमने जो कील होती है ये सबके पास होगी, तो इसको हम पेचकस जैसा बना लेंगे हथौड़े से बना के, और उससे हम इसको काटेंगे। और जो हथौड़ा बनाया है हमने, वो नल होता है ना, उसका नल का जो बाल होता है उसको खोलते हैं लगो, उससे बना लिया है। तो इससे आसानी से हम इसको सीट को काट सकते हैं। तो देखिए, हमें वहीं वहीं काटना है जहाँ पर हमने मार्किंग की है, तो आराम आराम से इसको काट लेंगे तो ये आसानी से कट जाता है। तो देखिए, इस प्रकार से हमने इसको काट लिया है और पीछे की साइड से हम इसको थोड़ा सा हथौड़े से मारेंगे तो ये हमारा जो होल है वो कंप्लीट हो जाएगा। और इसी प्रकार से हमें जो दूसरा वाला होल्स है उसको भी कर लेना है। तो इसको बहुत आसानी से हो जाता है, आप बिल्कुल आसानी से कर सकते हैं इसको। तो देखिए, यहाँ पर हमने दोनों होल्स को कर लिया है। और इसके बाद हम क्या करेंगे, इसको फाइल से जो होल्स हैं उनको बराबर कर लेंगे। अगर जो कील से करते हैं ना, थोड़ा सही नहीं रहता है, ऊपर नीचे रह जाता है, तो इसको हम बिल्कुल गोल कर लेंगे और जो होल्डर है वो हमारा फिक्स आ जाए। तो इस प्रकार से हम इसको सही कर लेंगे फाइल से। तो देखिए, हमने इसको कर लिया है फाइल से सही, और अब हमें यहाँ पर होल्डर लगा के देख लेना होगा। तो देखिए, होल्डर सही आ रहा है। तो चलिए, अब हम सबसे पहले ये साफ़ करके होल्डर को कसते हैं यहाँ पर। तो दोनों होल्डर को हम पहले लगा के देख लेते हैं, और होल्डर को लगाने के बाद फिर देखिए, ये जो एक स्क्रू टाइप रहता है इसको हम इधर से कसते हैं पीछे की साइड से, तो ये यहाँ पर फिक्स हो जाता है, टाइट हो जाता है। तो देखिए, इस प्रकार से लग जाते हैं। अब हम क्या करेंगे, इसके कनेक्शन हमें करना है, तो जो पीछे वाला जो कवर है उसको हम यहाँ पर खोल लेंगे। तो देखिए, कनेक्शन आपको बता दें कि series lamp के कनेक्शन सिंपल होते हैं। हम सिर्फ एक वायर लेंगे, एक वायर को होल्डर के एक टर्मिनल पर कनेक्ट करेंगे और वहाँ से एक वायर का टुकड़ा लेंगे और उसको उस वाले होल्डर में कनेक्ट करेंगे पहले वाले में, और वही वायर को हम दूसरे वाले होल्डर में कनेक्ट करेंगे और दूसरे वाले से एक वायर और कनेक्ट कर देंगे, तो ये हमारे series lamp के कनेक्शन हो जाते हैं। तो इसी प्रकार से हमने दो वायर लिए हैं कम करीब डेढ़ मीटर के, और साथ में एक वायर का टुकड़ा लिया है छोटा सा, जिससे हमें एक होल्डर से दूसरे होल्डर में कनेक्शन देना है।
तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर अब हम क्या करेंगे, इसके जो पहला लंबा वाला वायर है एक, उसमें पहले होल्डर में कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर कनेक्ट करने के बाद इसके बाद जो हमारा दूसरा एक और टुकड़ा बचा है वायर का, उसको हम इस होल्डर में कनेक्ट कर लेंगे। तो दोनों जो वायर जो है कनेक्ट होने के बाद फिर हम क्या करेंगे, इसका जो कवर है, जो Test lamp का जो होल्डर का जो कवर है उसको लगाना है। तो इससे पहले हम क्या करेंगे, जो यहाँ पर एक गांठ बांध लेंगे, जिससे हम कभी भी वायर खींचे तो जो हमारे तार हैं यहाँ पर निकले नहीं, जो होल्डर का जो उसमें फिक्स आ जाए, जो होल्डर का कवर है, तो उससे हमारा जो कनेक्शन है वायर वो निकलेगा नहीं। तो इस प्रकार से यहाँ पर कवर को लगा लेंगे और इसके अच्छे से टाइट कर देंगे। तो अब जैसे ही हम इसके वायर को खींचेंगे तो ये खींचेगा नहीं, अपने आप निकलेगा नहीं, उस पर दबाव नहीं पड़ेगा कनेक्शन पर। अब इसके बाद हमें क्या करना होगा, दूसरा कवर लेना होगा और दूसरे कवर में सबसे पहले जो दूसरा वाला हमारा ब्लैक कलर का जो वायर है उसको इस होल्डर में डाल लेना होगा। और उसके बाद हम क्या करेंगे, जो एक और वायर जो छोटा वाला वायर था उसको भी इस होल्डर में लगा लेना होगा। फिर हमें क्या करना होगा, इसमें फिर से एक गांठ बांधनी होगी जिससे ये हमारे इस होल्डर से भी ना निकले। तो देखिए हमने यहाँ पर कनेक्शन करना है अब। तो एक जो छोटा वायर वाला वायर था एक उसमें कनेक्ट कर देंगे और दूसरा जो ब्लैक वायर हमने छोड़ा था उसको भी हम यहाँ पर कनेक्ट कर देंगे। किसी भी टर्मिनल पर कर सकते हैं, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। तो देखिए यहाँ पर करने के बाद अब हम दोनों होल्डर को कस लेंगे और इसके बाद देखिए यहाँ पर जो हमारी Test lamp है वो बन के तैयार हो गई है। लेकिन अब हम चाहते हैं कि यहाँ पर जो हमारा जो वायर इस प्रकार से दिख रहा है ये हमें अच्छा लगे, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, ये जो वायर्स है जो हमने निकाले हैं उसको राउंड राउंड स्प्रिंग टाइप का उस वायर्स में जो एक वायर है हमारा उसमें हम लपेटते जाएंगे। तो देखिए इस प्रकार से लपेटते जाएंगे तो ये थोड़ा अच्छा लगने लगेगी, जो हमारी Test lamp है वो थोड़ा अच्छा लगने लगेगी। तो देखिए हमने हाफ आधा कर लिया है ब्लैक साइड से और इसी प्रकार से हमें रेड साइड से भी आधा कर लेना होगा। सेम देखिए बराबर कर लिया है। और यहाँ पर एक गेठान मारनी है हमें अच्छे से, जिससे ये खुले ना। तो देखिए यहाँ पर जो अपोजिट साइड से आते हैं दोनों वायर, तो हम यहाँ पर गठान मार लेंगे तो ये अब फिक्स हो जाएगा, यहाँ पर निकलेगा नहीं ये वायर। तो इससे देखिए Test lamp भी है हमारी अच्छी लग रही है। तो अब हमें क्या करना होगा, इसमें होल्डर जो बल्ब है उसको लगा के देखना होगा होल्डर्स में और चेक करके दिखाएंगे आपको कि Test lamp हमारी का वर्क कर रही है या नहीं कर रही है। तो दोस्तों जो series lamp होती है उसमें क्या होता है कि अगर हमारे सेम वाट के जो बल्ब हैं तो वो दोनों बराबर जलने चाहिए। अगर हमारा एक बल्ब नहीं है तो वो हमारा जो series lamp है वो जलनी नहीं चाहिए, ओपन रहनी चाहिए। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर हमने हंड्रेड वाट्स के दोनों बल्ब का यूज़ किया है। अगर हम इसमें कम ज़्यादा वाट के बल्ब का यूज़ करते तो जो कम वाट का बल्ब रहता वो हमारा ज़्यादा रोशनी देता और जो ज़्यादा वाट का रहता वो कम रोशनी देगा, जिससे हम इसके Test lamp सही से वर्क नहीं करती, हम इससे सही से टेस्ट नहीं कर पाते। लेकिन यहाँ पर देखिए हमारे सेम वाट के हैं तो जो Test lamp है वो हमारी सही से वर्क कर रही है। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा इसके लिए हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर करें और जो भी दोस्त हमारे चैनल पर नए हों तो वो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे हम कोई भी वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आ जाए।